Welcome dear students, आइए क्लास इलेवेंथ के बिजनेस स्टडीज के कुछ एक ट्रू फॉल्स टाइप क्वेश्चन को करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि जो एकाकी व्यापार है वो ब्यूटी पार्लर के लिए उपयोगी है, तो बिल्कुल सही बात है, ट्रू। क्वेश्चन नंबर टू है, एकाकी व्यापार में हानि अधिक होने से, अगर लॉस अधिक होगा तो घर का सामान तक बिक जाता है ऑब्वियसली, क्योंकि आपकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, यही तो उसका सबसे बड़ा डिमेरिट है। यह तथ्य एकाकी व्यापार का सीमित के असीमित दायित्व की सीमा को दर्शाता है। बिल्कुल सही बात है, जो सोल प्रोप्राइटरशिप है उसमें आपकी लायबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड होती है, तो ये बात ट्रू है। क्वेश्चन नंबर थ्री, एकाकी व्यापार के संचालन में लगातार अनिश्चितता बनी रहती है। यह तथ्य एकाकी व्यापार के संतुलित असंतुलित प्रबंध की सीमा को दर्शाता है। आ, बिल्कुल सही बात है। हम बिजनेस नहीं, बिजनेसमैन नहीं है तो फिर बिजनेस कौन चलाएगा। बोलता है शक्ति का केंद्रीयकरण संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय की सीमा है। बिल्कुल सही बात है। सारी शक्ति जो है किसके पास होती है तो कर्ता के पास। आपको पता है कि सारा जो है वो कर्ता के पास होता है, सारा पावर। बोलता है कि गोपनीयता संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय का एक लाभ है। बिल्कुल सही बात। जो फैमिली का बिजनेस हो तो फैमिली वाला ही उसका ट्रेड सीक्रेट जानेगा कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। छठा क्वेश्चन है कि साझेदारी की संख्या बैंकिंग व्यवसाय में 10 से अधिक नहीं हो सकती। ये बात गलत है, 20 हो सकती, 20 तक हो सकती है। तो ये जो चीज लिखा हुआ है ये फॉल्स है। साझेदारी की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि कोई भी व्यक्ति इसका साझेदार हो सकता है। सही बात, बशर्ते सारे पार्टनर इसको हाँ बोले। सामान्य साझेदारों का दायित्व सीमित होता है, गलत बात। पार्टनरशिप में भी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। संतुलित निर्णय साझेदारी की एक सीमा है। जी नहीं, ये सीमा नहीं है, उसकी अच्छी बात है। सीमा का मतलब होता है लिमिटेशन। आप अकेला निर्णय ले रहे हो तो वो कभी गलत भी हो सकता है। आप अकेले में हर चीज के एक्सपर्ट नहीं हो सकते हो, लेकिन आपने पार्टनर बनाया, आपस में बातचीत करके अगर कोई डिसीजन लोगे तो वो अच्छा डिसीजन होगा। तो ये लिमिटेशन नहीं है, सीमा नहीं है, ये इसका अच्छा पॉइंट है। तो ये लिखा है कि ये सीमा है, यानी ये बात गलत है, फॉल्स। बोलता है एक एग्रीमेंट जिसमें जो पार्टनरशिप करेगा और जो पार्टनर्स होंगे उनको चलाने के कंडीशंस लिखे हुए हैं, उसको साझेदारी संलेख पार्टनरशिप डीड कहते हैं। तो बेसिकली यही पार्टनरशिप डीड का डेफिनेशन ही है। तो ये बात बिल्कुल सही है, ट्रू। प्रत्येक सबके लिए और सब प्रत्येक के लिए साझेदारी का मूल मंत्र है। जी नहीं, ये फॉल्स है।
सहकारी समितियों में सदस्यों का दायित्व तो उनके अंश तक सीमित होता है। बिल्कुल सही बात। एक व्यक्ति एक मत का सिद्धांत एकाकी संगठनों में लागू होता है। जी नहीं, ये कंपनी का, का फीचर है, ये बात गलत है, फॉल्स। नगद विक्रय सहकारी समितियों के का लाभ और हानि भी, सहकारी समिति जो है उसमें प्रॉफिट ही होता, मतलब कैश में ही ट्रांजेक्शन करता है। और यह हानि इसलिए क्योंकि उधारी बेच करके आप बिजनेस बढ़ा सकते हैं। भारत में एक कंपनी का समामेलन भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 के अंतर्गत होता है। प्रेजेंट डे में तो यही है, उससे पहले COMPANIES एक्ट 1956 था, बीच बीच में अमेंडमेंट होते रहे, तो अभी के लिए यही है। कंपनी का अस्तित्व अपने सदस्यों से अलग होता है। जी हाँ, बिल्कुल अलग होता है, और इसीलिए एक वो पोएम की तरह भी है, man may come man may go but a company remains forever. मनुष्य आएगा जाएगा, व्यवसाय पे कंपनी पे कोई असर नहीं होगा। बोलता है एक कंपनी के अंशधारियों का दायित्व उनके संपत्ति के मूल्य तक सीमित होता है। जिस उनकी संपत्ति से कंपनी को कोई मतलब नहीं है, उसने जितना कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है बस वहीं तक होता है। तो ये बात जो है ये फॉल्स है। निजी कंपनी के अंशों का स्वतंत्रता पूर्वक हस्तांतरण हो सकता है। जी निजी कंपनी तो अंश इशू ही नहीं कर सकते हैं, हस्तांतरण कहाँ से कीजिएगा? जो प्राइवेट कंपनी है वो शेयर बेच ही नहीं सकता है, बेचेगा तब तो ट्रांसफर की बात आएगी। तो ये बात जो लिखा हुआ है ये बात बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। एक कंपनी की स्थापना के लिए पार्षद सीमा नियम तैयार नहीं किया जाता है। पार्षद सीमा नियम नहीं तैयार कीजिएगा तो कंपनी कैसे चलाइएगा? AOA, article of association और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, इसके बिना आप कंपनी नहीं बना सकते। और अगर आप ये नहीं बना रहे हैं तो उसके लिए आर्टिकल्स हैं, वो उसको आप अप्लाई कीजिए। एकाकी व्यापार प्रारंभ करने के लिए विशेषज्ञ व्यक्तियों एवं अधिक पूंजी की जरूरत होती है। जी आप सोल प्रोप्राइटरशिप कर रहे हो तो उसमें विशेषज्ञ की कोई आवश्यकता नहीं है, और पूंजी भी जितना है मेरे पास उतने में ही काम कर लेंगे ना। तो ये बात गलत लिखा हुआ है, फॉल्स। चाहे कंपनी निजी है अथवा सार्वजनिक, प्रत्येक का समामेलन कराना अनिवार्य है। ट्रू। समामेलन मतलब उसको रजिस्ट्रेशन करवा करके उससे सर्टिफिकेट लेना रजिस्ट्रार से, तब बिजनेस स्टार्ट होगा। स्थापना प्रविवरण पत्र को सार्वजनिक निर्गमन करने वाली सार्वजनिक कंपनियां जमा करा सकती हैं। क्वेश्चन नंबर 22, फॉल्स। एक निजी कंपनी समामेलन के उपरांत व्यापार आरंभ कर सकती है। हाँ, उसको तो कैपिटल सब्सक्राइब नहीं करना है ना। ट्रू। एक कंपनी के प्रवर्तन में प्रवर्तकों की सहायता करने वाले विशेषज्ञों को भी प्रवर्तक कहते हैं। गलत बात। एक निजी कंपनी समामेलन के उपरांत प्रारंभिक अनुभव अनुबंधों का अनुमोदन कर सकती है।
ट्रू। यदि कंपनी का फिक्सिशियस नाम से पंजीयन कराया जाता है तो उसका समामेलन अमान्य होगा। फॉल्स। कंपनी के अंतर नियम इसके प्रमुख दस्तावेज़ होता है। फॉल्स। प्रत्येक कंपनी के लिए अंतर नियम जमा कराना अनिवार्य है। जी नहीं, अनिवार्य नहीं है प्रत्येक के लिए। कंपनी के समामेलन से पूर्व अल्पकालिक अनुबंध पर प्रवर्तकों के हस्ताक्षर होते हैं। फॉल्स। यदि कंपनी को भारी हानि उठानी पड़ती है तथा इसकी परिसंपत्तियों इसकी देवताओं को चुकाने के लिए पर्याप्त नहीं है तो शेष इनके सदस्यों के निजी पूंजी से होगा। निजी पूंजी से कुछ नहीं होगा। कंपनी का ओनरशिप और मैनेजमेंट और ये सारा चीज़ अलग अलग है, तो निजी पूंजी से कुछ भी नहीं होगा। फॉल्स। चलिए, ये थे तीस क्वेश्चन। Thank you.